छत्तीसगढ़ के रायपुर में एक दिसंबर से किसानों के धान की खरीद समर्थन मूल्य में होगी। आपको बता दें कि राज्य सरकार ने एक दिसंबर से किसानों का धान समर्थन मूल्य में खरीद करने के लिए कलेक्टर को निर्देश दे दिए हैं। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद जांजगीर चांपा जिला में धान खरीदी के लिए कलेक्टर ने नोडल अधिकारियों की नियुक्ति कर दी है और किसानों की धान खरीदी में कोई गड़बड़ी ना हो इसके लिए निर्देश जारी कर दिए हैं। वहीं एक दिसंबर के होने वाली धान खरीदी के लिए सत्ताईस नवंबर से टोकन वितरण करने के भी निर्देश दे दिए हैं। कलेक्टर यशवंत कुमार ने बताया कि कोविड उन्नीस के कारण इस वर्ष जूट मिलों से बोरा निर्माण नहीं हो पा रहा है, जिसके कारण धान खरीदी के लिए बारदानों की व्यवस्था बनाने के लिए विशेष प्रयास किए गए और पी डी एस के चावल वाले बोरों को एकत्र कर व्यवस्था दुरुस्त कर ली गई है। वहीं जिले में बारदानों की कमी के कारण धान खरीदी प्रभावित नहीं होने का दावा किया है। छत्तीसगढ़ से संवाददाता हितेश मानिकपुरी की रिपोर्ट।
जिले में एक दिसंबर से धान खरीदी प्रारंभ हो जाएगी। चूँकि जांजगीर जिला कृषि प्रधान जिला है और सिंचित जिला भी है यहाँ पर, तो धान खरीदी के बारे में जो अत्यावश्यक सावधानियाँ भी बरतनी होती हैं और जो तैयारी करनी होती है वो सभी केंद्रों पे नोडल अधिकारी की नियुक्ति कर दी गई है। नोडल अधिकारी जाकर के वहाँ पर निरीक्षण भी कराए हैं और लगातार इस पे काम चल रहा है। कुछ नए केंद्र भी बने हैं, तेरह नए केंद्र धान खरीदी केंद्र स्वीकृत किए गए हैं राज्य शासन द्वारा, तो उन पे भी धान खरीदी प्रारंभ हो जाएगा। तो इस तरीके से कोशिश ये की जा रही है कि जहां तक संभव हो और किसानों को किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। सभी किसानों की एंट्री हो गई है। हमारे यहाँ जो रजिस्ट्रेशन है वो भी नए किसानों के भी और पुराने किसानों की सभी की रजिस्ट्री हो चुकी है। ऑनलाइन जो है उनका नाम चढ़ चुका है। तो पूरी तैयारी इसमें कर ली गई है और एक दिसंबर से धान खरीदी स्टार्ट हो जाएगा। बारदाने यहाँ पर पर्याप्त बारदाने अवेलेबल हैं, क्योंकि इस बार बारदाने नए बारदाने कोविड के कारण फैक्ट्री से नहीं बन रहे हैं, तो पुराने जो पी डी एस के बारदाने हैं और मिलर्स के बारदाने हैं वो लगातार इकट्ठे किए जा रहे हैं और ज़िले में काफ़ी हद तक इकट्ठा कर भी लिया गया है। बहुत अच्छी प्रोग्रेस है हमारे ज़िले में पुराने बारदानों के इकट्ठा करने की, तो वो इकट्ठा हो जाएंगे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.